हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने मोदी सरकार की किसानों के लिए नई स्कीम जीरो बजट की खेती। बजट 2019 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किसानों के लिए जीरो बजट की खेती का प्रस्ताव पारित किया है। यह जीरो बजट खेती क्या होती है जान लेते हैं। क्या इससे किसानों को लाभ मिलेगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में समझेंगे हम। चलिए, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पूरा देखें ताकि आपको सारी बात क्लियर हो जाए। किसानों के लिए मोदी सरकार की नई स्कीम जीरो बजट खेती पर प्रदेश और देश के किसानों के लिए सरकार ने यह योजना लाई है। 6 जुलाई 2019 को यह अपडेट आया है और यह जीरो बजट में, जीरो बजट का मतलब क्लियर होता है कि इसमें एक भी पैसा खर्चा नहीं होगा, फिर भी खेती होगी। अब कैसे पॉसिबल है वो देखते हैं। किसानों के लिए मोदी सरकार एक और नई स्कीम लाने जा रही है। इस स्कीम का नाम जीरो बजट खेती है। अगर आसान शब्दों में कहें तो आजकल जीरो बजट खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है। खासकर दक्षिण भारत में खेती कोऑपरेटिव संस्थान इसके बेहद सफल प्रयोग कर रहे हैं। जीरो बजट खेती के तहत खेती के लिए जरूरी बीज, खाद, पानी आदि का इंतजाम प्राकृतिक रूप से किया जाता है। इसके लिए मेहनत जरूर अधिक लगती है, लेकिन खेती की लागत बहुत कम हो जाती है और कीमत अधिक मिलती है। इसलिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट में जीरो बजट खेती का नया प्रस्ताव दिया है। निर्मला सीतारमण साउथ से ही हैं और वो तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। केंद्र में मोदी सरकार की बहुत ही अच्छी मंत्री हैं वो और बहुत टैलेंटेड है, इसलिए मोदी सरकार ने पहले उनको रक्षा मंत्रालय दिया था। उसके बाद वित्त मंत्री अरुण जेटली के तबीयत खराब हो जाने के कारण अब निर्मला सीतारमण को वित्त मंत्रालय सौंपा है। वित्त मंत्रालय बहुत बड़ा मंत्रालय होता है और सारा फाइनेंस का जो ब्यौरा है इस मंत्रालय के पास होता है। तो जीरो बजट का मतलब हुआ बिना पैसे के खेती कैसे होगी। पानी आदि का इंतजाम प्राकृतिक रूप से ही किया जाता है। इसके लिए मेहनत जरूर अधिक लगती है, लेकिन खेती की लागत बहुत कम हो जाती है। इस पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने प्रस्ताव दिया है। जानते हैं इसके बारे में यह कैसे संभव होगा। जीरो बजट खेती अर्थात जीरो बजट खेती में लागत बहुत कम हो जाती है, इसलिए किसानों को फसल को उगाने के लिए कर्ज लेने की जरूरत नहीं होगी और किसान कर्ज के जाल में नहीं आएंगे। मतलब जब फसल हमारे बिना पैसे की होगी तो कर्ज लेना नहीं पड़ेगा, तो अच्छी बात है, जीरो बजट खेती में ज़रूर इनपुट गांव खेत से जुटाने के अलावा अतिरिक्त आय पाने के उपाय भी किए जाते हैं, जैसे एक साथ दो फसल लगाना और खेत की मेड़ पर पेड़ लगाना। खेत की मेड़ पर पेड़ खेतों में अक्सर होते हैं और किसान अभी भी लगाते हैं, लेकिन पहले की अपेक्षा पेड़ कम हो गए हैं। लेकिन अब हमें पेड़ लगाने पड़ेंगे। यदि हमने पेड़ लगाया तो हम आने वाली पीढ़ी को कुछ दे सकते हैं, अन्यथा पानी बहुत कम हो जाएगा। हमारे जो पूर्वजों हैं उन्होंने जो पेड़ लगाए थे उसका असर आज हमको दिख रहा है, लेकिन बहुत सारे पेड़ काटे भी जा रहे हैं। अभी हमको पेड़ लगाने होंगे। बारिश में इसका ज़्यादा काम होता है, इसलिए हर एक व्यक्ति अगर एक एक भी पेड़ लगाए तो हमारे देश की जनसंख्या 130 करोड़ है, 130 करोड़ पेड़ लग सकते हैं और उसकी देखभाल भी करें। यह एक अच्छा काम है और इससे हमको पुण्य मिलेगा। क्या है बजट जीरो बजट खेती में? जीरो बजट यानी बिना किसी खर्च और खरीद के खेती करना। इसमें केमिकल, कीटनाशक और उर्वरकों का इस्तेमाल नहीं होता। इसका लक्ष्य लोन पर निर्भरता कम करना और लागत घटाना होता है। यह खेती कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में ज़्यादा होती है। इसमें शामिल मिट्टी का घास पात या पलवार से ढकना, स्ट्रा से धरती को ढकना, अंतर फसल, मिश्रित फसल से खेती बढ़ाना, मतलब मिश्रित फसल करें। आपने देखा होगा एक फसल लगाने के बाद बीच बीच अपन कुछ भी फेंक देते हैं, वो मिश्रित फसल हो गया। इस प्रकार से ज़मीन को नाइट्रोजन, फास्फोरस वगैरह सब मिल जाता है, जिससे ज़मीन की जो उर्वरकता है वो बढ़ती है। इस तरह आय बढ़ाने और खर्च कम करने पर जोर दिया जाता है। आमतौर पर किसान रासायनिक खाद का इस्तेमाल करते हैं जो बहुत महंगी होती है। सरकार को भी इन खाद पर दी जाने वाली सब्सिडी का बोझ सहना पड़ता है। देसी खाद तैयार करके इस खर्च को बचाया जा सकता है। गांव में गाय के गोबर, गौमूत्र, गुड़, मिट्टी और पानी की मदद से एक से दो सप्ताह में देसी खाद तैयार की जा सकती है। हकीकत आजकल गांव में यह होता है, यानी यह खाद एक सप्ताह के अंदर तैयार हो जाती है और कई लोग इसे करते भी हैं। खेतों में बैलों का इस्तेमाल करके डीजल की खपत को कम किया जा सकता है। इस तरह गोवंश संवर्धन का काम भी होता है और खेती की लागत भी कम आएगी। पहले ऐसा ही होता था, बैलों से खेती होती थी और उस समय खेती की फसल ज़्यादा आती थी और उतनी ही खेती में काफ़ी लोग एक परिवार में पल जाते थे। लेकिन आज यह संभव नहीं हो पा रहा है, इसलिए सरकार अब इसे जीरो बजट करना चाहती है ताकि किसानों की आय 2022 तक बढ़ सके।
आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने केंद्रीय बजट में जीरो बजट खेती का प्रस्ताव रखा है, जिससे करोड़ों किसानों को अपनी लागत में कमी लाने और टिकाऊ खेती करने में मदद मिलेगी। माना जा रहा है कि इस कदम से ग्रामीण संकट को बहुत हद तक कम करने में मदद मिलेगी। वित्त मंत्री ने अपने बजट भाषण में कहा कि जीरो बजट फार्मिंग जैसे कदमों से 2022 तक किसानों की आय को दोगुनी करने में मदद मिलेगी। इसके लिए किसानों को प्रशिक्षित किया जाएगा। सरकार ने कहा है कि दस हज़ार उत्पादक संगठन बनाए जाएंगे पूरे देश में, जिसके तहत किसानों को प्रशिक्षण दिया जाएगा और वे किसान जो प्रशिक्षित होंगे वे जाकर अपने क्षेत्रों में आसपास किसानों को और प्रशिक्षित करेंगे, जिससे पूरा देश प्रशिक्षित हो जाएगा और धीरे-धीरे करके आने वाले पाँच सालों में जीरो बजट की खेती हो सकती है। भारत में सबसे पहले जीरो बजट खेती की शुरुआत दक्षिण भारत के कर्नाटक राज्य में हुई थी, जिसके बाद धीरे-धीरे ये खेती बाकी राज्यों के किसानों के बीच प्रसिद्ध हो गई। जीरो बजट खेती का उद्देश्य किसानों को कर्ज के जाल से बाहर निकालना है, जहां किसान खुद को फंसा हुआ पाते हैं। इसी के साथ यह छोटे पैमाने पर खेती को एक व्यवहार व्यवसाय बनाने का भी प्रयास है। बता दें कि कई राज्यों में महंगे बीज और दुर्गम बाजारों के कारण कृषि लागत बढ़ने के कारण किसान भारी कर्ज में है। इस तरह की खेती करने से उन्हें फायदा मिलेगा और सरकार भी इस पर जोर दे रही है। तो इस प्रकार से जानकारी थी, जीरो बजट की खेती अच्छी हो सकती है। पहले हमारे पूर्वज ने किया है, दादा परदादा ने यह खेती की है, लेकिन आजकल कृषि यंत्र ज़्यादा होने के कारण अब घरों में बैलों से खेती नहीं हो पाती, अब ट्रैक्टरों से खेती हो जाती है, तो इससे लागत बहुत ज़्यादा आती है। अब सरकार पुनः उस पर ध्यान दे रही है ताकि कम लागत में अधिक उत्पादन किया जा सके। पानी की बात रही तो पानी के लिए सरकार नदी को जोड़ने का प्रचार प्रयास कर रही है। इसके लिए अलग से जल संसाधन मंत्रालय बनाया गया है। इसलिए सरकार आने वाले पाँच सालों में बहुत कुछ करना चाहती है। अब देखते हैं, उसमें हम जनता को भी थोड़ा सहयोग करना पड़ेगा ताकि हमारी और देश की अर्थव्यवस्था ग्रो करे। इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।